Hello friends, welcome back to my channel. आज की रेसिपी आपके लिए til gud ke laddu एक स्पेशल ट्रिक के साथ बनाना जो कभी फेल नहीं होंगे आपके लड्डू और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट बनने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने लिया 500 ग्राम तिल और उनको मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। मीडियम हीट पे आपको इसको रोस्ट करना है, मतलब सीखना है अच्छे से। और इसमें तकरीबन 10 मिनट लगने वाले हैं जब तक कि इनका हल्का सा कलर भी चेंज ना हो जाए और ये एकदम से अच्छे से सिक के जो इनकी एक आवाज़ आती है, साउंड आती है अलग से तिल के सिकने की, वो ना आ जाए। और ये हल्के से उछलते भी हैं तो वो भी थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा जब ये परफेक्ट सिक जाते हैं तो। 10 मिनट हो गए हैं, ये बहुत अच्छे से सिक गए हैं हमारे तिल। तब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इनको एक बार साइड में रख देते हैं। अब मैंने नेक्स्ट लिया है 350 ग्राम गुड़। 500 ग्राम तिल के साथ 350 ग्राम गुड़ लेना है और उसमें 1 टेबलस्पून घी डाल के आधा कप के अराउंड पानी डाल देना है। उसके बाद गैस की फ्लेम को कर देना है ऑन और इसकी बनाना है गुड़ का जो सायरप बनाना है, चाशनी बनानी है। उसके लिए अच्छे से मिक्स करना है। आप मीडियम टू हाई फ्लेम रख सकते हो चाशनी बनाने के लिए और इसको अच्छे से आपको हिलाते हुए चाशनी बनानी है। ये देखिए इस तरीके से। और इसमें भी तकरीबन आपके 7 से 10 मिनट लगने वाले हैं। तो बस आपको हिलाते रहना और चाशनी का बनने का वेट करना है। और जब इसको चेक करना है तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से। तो उसको चेक करने के लिए आप एक बाउल में पानी ले लीजिएगा और पानी के अंदर आप जब इसकी एक दो ड्रॉप डालेंगे तो बिल्कुल सेटल हो जानी चाहिए बॉटम में। पानी के देखिए बाउल के बॉटम में एकदम सेट हो गई है, बिल्कुल भी स्प्रेड नहीं हो रही है। तो मतलब हमारी चाशनी रेडी। गैस की फ्लेम को कर देना बंद और एक बाउल में अब पानी भर लेना है। ये चाशनी में नहीं डालना, इसको ज़रा सा साइड में रखेंगे हम। उसके बाद जो हमने तिल रोस्ट किए थे ना, सेके थे, उनको आपको इसमें डालना है। एक साथ सारे तिल मत डालिएगा, थोड़े थोड़े करके आपको तिल ऐड करने हैं दो बैच में। तो मैंने पहली बार डाल दिए हैं तिल। अब इनको अच्छे से मिक्स कर देना है जो हमारी चाशनी है, गुड़ का सायरप है उसके साथ। और ये काम करने में अब आपको बहुत ज़्यादा क्विक रहना है। तिल को जब हम चाशनी में मिक्स करेंगे ना तो वो ज़्यादा ठंडा नहीं हो जाना चाहिए। ये जब मिक्स ठंडा हो जाएगा ना तो हम लड्डू नहीं बना पाएंगे इनके। तो बस ये मिक्स गर्म रहना चाहिए और बहुत ही जल्दी से आपको इसको सारे तिल को मिक्स कर लेना है। और अब हम क्या करेंगे, जब मिक्स हो गया है तब हम हमारे जो पाम है उस पर जो पानी लिया था बाउल में भर के उसको अप्लाई करना है इस तरीके से। और फिर जो ये तिल गुड़ का मिक्स है उसको बिल्कुल हाथ में इस तरीके से उछालते हुए बॉल बना लेनी है, यानी लड्डू का शेप देना है ना। जब ये गर्म होगा ना तो बहुत ही जल्दी से आपको लड्डू का शेप आ जाएगा। और आप जब हाथ पे पानी लगा लेंगे ना तो इसकी ज़्यादा जो गर्माहट है वो भी आपको फील नहीं होगी। तो बस आप डरिए मत और अपने हाथों पे इस तरह से पानी अप्लाई कीजिए और ये गरम-गरम मिक्स हाथ में लीजिए और इसको एकदम क्विकली आप लड्डू के शेप में बना लीजिए। और जितना फास्ट हो सके आप इस स्टेज पे अपने फास्टली लड्डू बनाइए। और ये मिक्स ज़्यादा गर्म भी नहीं होगा कि आपका हाथ जल जाए, ये भी आपको पता होना चाहिए कि ये ज़्यादा गर्म नहीं होगा। आपको बस फास्ट फास्ट लड्डू बनाने हैं मिक्स गरम गरम से, हाथ में इसीलिए पानी ले रहे हैं और ये स्टिक भी नहीं होंगे बिल्कुल पानी की वजह से हाथ पे। तो ये देखिए हमारे बहुत ही अच्छे से बन गए हैं लड्डू, एकदम परफेक्ट शेप में है। तो आप भी बनाइए, एंजॉय कीजिए।